वेलकम टू मा यूटूब चैनल नर्सेस्टेक ओनलाइन आज का क्यूशन है इनमे से कौन सी कंडिशन में एसकोफ नोडिूल्स बनते हैं ओप्शन सार रुमेटिक हार्ड डिजीज, पेरिकाडिल इफ्यूजन, टूबर कुलोसिस या गाउट आर्थराइटिस तो इससे समझते हैं, रुमेटिक हार्ड डिजीज एक इन्फलामेटिक डिसोडर होती है, जो कि ग्रूप A बीटा हिमोलाइटिक स्टेप्टो कॉकस की वज़े से होता है इसमें इन्फलामेशन एन्फाइब्लोसिस की वज़े से हार्ट की मायोकाडियम लेयर में एसकोफ नडूल या एसकोफ बोडिज बन जाते हैं, जो कि रुमेटिक हार्ड डिजीज का करेक्टरिस्टिक साइन होता है इस डिजीज को डाइगनोज करने के लिए एसो टाइटर टेस्ट किया जाता है रुमेटिक हार्ड डिजीज एन्ड एसो टाइटर टेस्ट को डिटेल से समझने के लिए वीडियो डिस्क्रिप्शन चेक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें थेंक्यू